सनातन धर्म के ज्यादातर घरों में भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल की पूजा विशेष रूप से की जाती है। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि लड्डू गोपाल की मूर्ति को घर में किस दिशा में रखते हैं? तो चलिए जानते हैं। लड्डू गोपाल की सेवा और आराधना के दौरान वास्तुशास्त्र के नियमों का पालन करना अत्यंत आवश्यक माना जाता है। ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण की विशेष कृपा प्राप्त होती है और जीवन में सुख शांति बनी रहती है। ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि लड्डू गोपाल की मूर्ति घर में किस दिशा में स्थापित करना सही रहता है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक लड्डू गोपाल की प्रतिमा को घर के उत्तर पूर्व दिशा ईशान कोण में रखना सबसे शुभ माना जाता है। वास्तु में इस दिशा को आध्यात्मिक ऊर्जा से जुड़ा हुआ माना जाता है और ऐसा करने से घर में सुख शांति का माहौल बना रहता है। मंदिर में लड्डू गोपाल की प्रतिमा को हमेशा किसी ऊंचे स्थान पर स्थापित करना चाहिए। नियमित रूप से उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए। ध्यान रखें कि लड्डू गोपाल के सामने कभी भी नकारात्मक विचार न लाएं और ना ही कोई नकारात्मक बात बोलें। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों, अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं।